नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं ANGEL TECH ANALYSIS. तो बात करेंगे आज BANKNIFTY के बारे में और BANKNIFTY में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनके बारे में। तो उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो जैसा कि आज आप लोगों ने देखा कि BANKNIFTY में आज किस तरह से एक हलचल हुई, BANKNIFTY जो है आज पूरी तरह से वॉलेटाइल थी। हमने स्टार्टिंग के सेशन में देखा कि BANKNIFTY में जो है एक हमने डाउनफॉल देखा, डाउनफॉल के बाद फिर जो है लास्ट के सेशन में, लास्ट के हम कह सकते हैं 1 घंटे या 1.5 घंटे के अंदर जो है मार्केट ने जो बाउंस बैक किया और इतना जबरदस्त बाउंस बैक किया जिसको देखकर आप कह सकते हैं कि एक समझ लीजिए एक बूम था BANKNIFTY में, एक रॉकेट की तरह एक मूव हमको देखने को मिली है। फाइनली अगर आप बात करें यहाँ पर तो ये देखिए जो आज BANKNIFTY ने जो आज हाई लगाया वो लगाया 30,606 का और यहाँ पर जो लो लगाया वो है लगाया 30,202 का। यहाँ पर देखिए जो क्लोजिंग आई थी वो क्लोजिंग देखिए आई है 30,514 की। ओपनिंग जो थी वो 30,545 की, मतलब एक यहाँ पर जो है गैप डाउन ओपनिंग यहाँ पर देखने को मिली थी। बट उसके बाद जो है कंटिन्यू हम जो है सस्टेन करते रहे। उसके बाद फिर फाइनली हम नीचे आए और लास्ट के आवर्स में हम जो है ऊपर की तरफ निकले। तो देखिए मैंने आप लोगों को कल जो एक चीज़ बताई थी, शायद आप लोगों को ध्यान में होगा, मैंने आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ मैंने आपको बताई थी कि एक ट्रेंड लाइन मैंने आप लोगों को ड्रॉ करके बताई थी और वो ट्रेंड लाइन कौन सी थी, वो ट्रेंड लाइन थी ये वाली। मैं इसको कलर ब्लैक कर देता हूँ, फिर आप लोगों को चीज़ें समझ में आएंगी अच्छी तरह से। अब ये देखिए मैंने आप लोगों को बताया था कि हम जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हैं तब तक हम बुलिश हैं और जैसे ही हम इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेंगे हम जो है सेलर बन जाएंगे और हम जो है सेल साइड के ट्रेड जो है हम यहाँ पर एक्टिव करेंगे। सो यहाँ पर देखिए BANKNIFTY ने जो है जो ओपनिंग दी थी आज वो एक गैप डाउन ओपनिंग थी और मैंने आपको बताया था कि अगर गैप डाउन ओपनिंग आपको दिखती है तो आपको सिर्फ एक 5 मिनट की कैंडल की वेट करनी है। 5 मिनट की कैंडल का हाई रखकर आप यहाँ पर जो है कंटिन्यू आप जो है अपने डायरेक्शन में जा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो 5 मिनट की कैंडल का हाई था वो कहीं पर भी आज टच होता हुआ दिखाई नहीं दिया। अगर आपने कल की वीडियो देखी होगी तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने आज बहुत अच्छे पैसे बनाए होंगे। तो फाइनली यहाँ पर देखिए जो आज स्टार्टिंग के सेशन में जो हमने सवेरे के जो सेशन देखा उसमें हमने कंटिन्यू डाउनफॉल देखा। डाउनफॉल के बाद हम लोगों ने एक जो है जबरदस्त एक अप मूव देखी। और यहाँ पर देखिए मैं आप लोगों को कंटिन्यू टेलीग्राम चैनल पर जो है चार्ट पोस्ट कर रहा था। इस डाउनफॉल में भी मैंने आप लोगों को 3-4 कॉल्स यहाँ पर जो है मतलब कंटिन्यू चार्ट के जरिए आपको देने की कोशिश की। और उसके बाद यहाँ पर जो है मैंने लास्ट टाइम में जो आप लोगों को जो मैंने एक चार्ट बनाकर पोस्ट किया वो चार्ट देखिए वो कुछ इस तरह से था। मैं अभी आपको थोड़ी देर के बाद मैं टेलीग्राम के चैनल में भी लेकर चलूंगा और वहां पर मैं जो चार्ट मैंने आज पोस्ट किए थे उनके लॉजिक के बारे में भी समझाऊंगा। देखिए मैंने आपको यहाँ पर जो है लास्ट के टाइम में यहाँ पर जो है नियर अबाउट 2-2:15 बजे आपको एक चार्ट पोस्ट किया था और मैंने आपको देखिए सिर्फ एक एरो बनाकर दिया था। देखिए जहां पर ट्रेड कंफर्म होता है, जहां पर डाटा जो है कंफर्म होता है, वहां पर मैं आपको सिंगल एरो बनाकर देता हूं, और जहां पर डाटा मिक्स होता है और जहां पर किसी साइड की कोई व्यू नहीं होता है वहां पर मैं आपको डबल एरो बनाकर देता हूं कि मतलब दोनों तरफ में से कहीं भी निकल सकता है ये लेवल ब्रेक करने के बाद। फाइनली देखिए मैंने आपको सिर्फ यहाँ पर एक एरो बनाकर दिया था और यहाँ से कंटिन्यू देखिए कितनी जबरदस्त मूव हुई। अगर आपने ये ट्रेड बनाया होगा तो आपने बहुत अच्छे पैसे यहाँ पर बनाए होंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं कि कल के ट्रेड की, उसके बाद हम जो है टेलीग्राम चैनल में चलेंगे। उसके बाद मैं आपको वहां पर जो मैंने चार्ट पोस्ट किए थे उन सभी चार्ट के मैं आप लोगों को लॉजिक भी आज समझाने वाला हूं। तो अगर आप लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल की जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाकर आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। देखिए ये टेलीग्राम चैनल मैंने आप लोगों के लिए बनाया हुआ है, आप लोगों को सीखने के लिए बनाया हुआ है। यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस आप बहुत अच्छे से सीख सकते हैं। यहाँ पर जो मैं चार्ट पोस्ट करता हूँ, देखिए मैं टाइम टू टाइम यहाँ पर चार्ट पोस्ट करते रहता हूँ। तो आप उस चार्ट को देखकर सपोर्ट, रेजिस्टेंस, ट्रेंड लाइन या कोई भी चीज जो भी टेक्निकल एनालिसिस से रिलेटेड है, like double top, double bottom, triple top, triple bottom, ये सब चीजें आप जो वहां पर सीख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। देखिए ऐसा जरूरी नहीं कि हर चीज के लिए पे करना जरूरी है। अगर आप सीखना चाहें तो ये चैनल आपके लिए ही बनाया गया है और आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। सो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद हम आगे चलते हैं। चलिए अब जो है हम चलते हैं यहाँ पर 15 मिनट के चार्ट में, और 15 मिनट के चार्ट में हम यहाँ पर देखेंगे कि हमको कल अब क्या करना है, कल किस तरह से हमको ट्रेडिंग करनी है। अब मैं इस ट्रेंड लाइन को भी डिलीट कर देता हूँ। देखिए जो ट्रेंड लाइन मैंने बताया था कि इसके नीचे हमने जो है सेलर बनना है, सो ये ट्रेंड लाइन मैं अभी डिलीट करने जा रहा हूँ। अब देखिए अब यहाँ पर हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो ये सपोर्ट जो यहाँ पर मैंने अभी ड्रॉ करके आपके सामने रखा हुआ है, ये सपोर्ट हमारे लिए इस टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इसको डिलीट करता हूं और आप लोगों को एक बार दोबारा मैं ड्रॉ करके यहाँ पर दिखाऊंगा, ठीक है। फिर आप लोगों को चीजें जो है अच्छी से समझ में आएंगी। अब यहाँ पर देखिए मैं आप लोगों के लिए जो सपोर्ट ड्रॉ करने जा रहा हूँ, फाइनली देखिए ये सपोर्ट, ठीक है, ये सपोर्ट जहां से आज बैंक निफ्टी ने बाउंस बैक किया। अब देखिए अब हमारे लिए कल का जो सपोर्ट, ये देखिए मैं आप लोगों को एक और यहाँ पर सपोर्ट ड्रॉ करके दिखाने जा रहा हूँ। ये दूसरा सपोर्ट रहेगा अगर कल बैंक निफ्टी जो है आज का लो ब्रेक करती है। फाइनली मुझे लगता नहीं है कि आज का लो अब ब्रेक होने वाला है। अब यहाँ पर देखिए आपको किस तरह से ट्रेडिंग करनी है। हम जो है अपने ओपनिंग प्राइस के आसपास ही कहीं जाकर हमने क्लोजिंग दी है। तो अब ये लेवल जरा ध्यान से देख लीजिए। अब इसके ऊपर जैसे मार्केट निकलती है, लेवल मैं आपको बता देता हूँ 30,610 के ऊपर, 30,610 के ऊपर आप जो है क्लियर कट बाइंग कर सकते हैं। और ये जो टारगेट जो आपका रहेगा, सबसे पहले तो ये गैप फिल करेगा, गैप फिल करने के लिए जा सकता है। उसके बाद ये जो हाई लगा हुआ है 30,800 के आसपास जो है जा सकता है। अब मैं यहाँ पर आपको तीन सिनेरियो बताऊंगा, gap up opening, gap down opening और जो है यहाँ पर बताऊंगा बिल्कुल फ्लैट ओपनिंग। अब मान लीजिए कि यहाँ पर कल बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होता है, ठीक है, लाइक मैं आपको यहाँ पर चीजें कंटिन्यू जो है प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। अगर यहाँ मान लीजिए बैंक निफ्टी जो है फ्लैट ओपन हो रहा है, उसके बाद जो है कंटिन्यू नीचे की तरफ आता है, ऊपर की तरफ जाता है। सॉरी ये काम नहीं कर रहा है, अच्छा चलिए कोई बात नहीं। यहाँ पर मान लीजिए फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने के बाद ये लेवल ब्रेक करता है। यहाँ मान लीजिए यहाँ पर कुछ देर हमको सस्टेन होने देना है। अगर ये यहाँ पर सस्टेन होता है फ्लैट ओपन होने के बाद और उसके बाद ये लेवल ब्रेक करता है, ऊपर का लेवल जो है 30,610 का लेवल ब्रेक करता है, फिर आप यहाँ पर जो है बाइंग साइड जा सकते हैं। अभी देखिए हमको सेलिंग साइड के लिए कहाँ पर देखना है, मैं आपको एक और ट्रेंड लाइन आज मैं ड्रॉ करके दिखाने जा रहा हूँ। ये ट्रेंड लाइन जरा ध्यान से देखिएगा, ये ट्रेंड लाइन बहुत बहुत जबरदस्त और बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है कल के सेशन के लिए। सो देखिए ट्रेंड लाइन, देखिए सब छोटी छोटी चीजें हैं जो हमको प्रॉफिट बनाकर देती हैं। अगर आप इन चीजों पर फोकस करेंगे तो आप बहुत अच्छा पैसा यहाँ से बनाकर जाने वाले हैं। तो ये देखिए अब मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है कि किस तरह से आपको जो है फ्लैट ओपनिंग में काम करना है। अब यहाँ पर ये जो ट्रेंड लाइन है, ये अगर ट्रेंड लाइन कल की डेट में अगर ब्रेक होती है तो हमको क्लियर कट सेलर यहाँ पर बन जाना है, हमको यहाँ पर बाइंग नहीं करनी है, बिल्कुल बाइंग नहीं करनी है, ठीक है। बाकी चीजें मैं आपको टेलीग्राम चैनल में अपडेट करता रहूंगा, चार्ट पोस्ट करता रहूंगा, चीजें बताते रहूंगा, समझाते रहूंगा, ठीक है। अब जैसे ही ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होगा, हमने यहाँ पर क्लियर कट सेलर बन जाना है, हमने बाइंग की तरफ नहीं देखना है। दूसरा देखिए, अगर हम एक ऊपर से हम ये ट्रायंगल ड्रॉ करें इस तरह से, ये देखिए हमने एक अब ऊपर से ट्रायंगल एक ड्रॉ कर लिया, ये हमारे लिए ट्रायंगल बन गया है अब, ठीक है। तो यहाँ पर मे भी कल क्या हो सकता है, कल यहाँ पर 30,610 के लेवल को टेस्ट करने के बाद फिर ये इस ट्रेंड लाइन के आसपास आ सकता है। आपने इस ट्रेंड लाइन के आसपास जो है बाइंग के लिए ट्रेड बना सकते हैं। ट्रेंड लाइन के आसपास देखिए बाइंग कब करनी है, जब आप वहां पर कंफर्म हो, आपको वहां पर कोई डोजी कैंडल मिल रही है, मतलब किसी तरह से भी आपको एक वहां पर कंफर्मेशन मिलनी चाहिए। Because ये जो ट्रेंड लाइन है, यहाँ से ट्रेंड लाइन लेने के बाद हमेशा यहाँ से जो है बाउंस बैक कर रहा है। सो यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन के आसपास आपको बाइंग बनानी है और जो है देखिए सेलिंग आप जो है यहाँ पर कर सकते हैं 30,800 के पास। Because यहाँ पर देखिए 30,800 एक बार जाने के बाद यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बनता हुआ आपको दिखाई देगा। जैसे ही यहाँ से बाउंस बैक करके 30,800 के आसपास जाएगा तो यहाँ पर आपको डबल टॉप पैटर्न बनता हुआ दिखाई देगा और मे बी यहाँ से फिर दोबारा एक बार सेलिंग आ सकती है। तो ये लेवल ध्यान रखिएगा, 30,800 के आसपास आपको सेल करना है और यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन के आसपास आपको बाइंग करनी है। मान लीजिए ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होता है, ब्रेक होने के बाद आपको ये जो सपोर्ट मैंने ये जो ब्लू कलर में ड्रॉ किया हुआ है, यहाँ पर भी आने के बाद भी जो है आप जो है कंफर्मेशन के बाद बाइंग कर सकते हैं। सो आप लोगों के लिए बाइंग के लिए जो चीजें इंपॉर्टेंट हैं, जो जो लेवल इंपॉर्टेंट है मैं बता दे रहा हूं। आप एक किसी ट्रेंड लाइन के आसपास आने के पास यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं, या फिर इस सपोर्ट के आसपास बाइंग कर सकते हैं, या फिर ये नीचे का सपोर्ट जो है यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। ये हमारे बाइंग के एरिया है और ये देखिए सेलिंग के एरिया जो है ये हमारा 30,810, ये हमारा सेलिंग का एरिया है। तो फाइनली यहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पर ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है और कल का लो ब्रेक होता है, फिर आप यहाँ पर सेलिंग के लिए जा सकते हैं। आपका पहला टारगेट मैंने आपको यहाँ पर ड्रॉ करके दिखा दिया है और दूसरा टारगेट भी मैं आपको यहाँ पर ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। आपका दूसरा टारगेट में भी यहाँ पर हो सकता है, आपको मैं लेवल भी बता देता हूँ। पहला टारगेट आपका जो होगा ट्रेंड लाइन ब्रेक होने के बाद 30,200 के आसपास होगा, दूसरा टारगेट आपका 30,000 के आसपास होगा और तीसरा टारगेट आपका 29,920 के आसपास होगा। तो ये हमारे कल के टारगेट होने वाले हैं। मैंने आपको बाइंग के सिनेरियो बता दिए हैं, मैंने आपको सेलिंग के सिनेरियो बता दिए हैं। अब हम चलते हैं BANKNIFTY में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनके बारे में बात करते हैं। अब देखिए मैंने चार्ट खोल लिया यहाँ पर एक्सिस बैंक का और फाइनली देखिए मैंने आपको कल यहाँ पर बताया था एक्सिस बैंक का आपने जो बाय करना है वो 637 के ऊपर बाइंग करना है। तो फाइनली यहाँ पर आइए, लेवल क्रॉस नहीं हुआ। देखिए लेवल क्यों क्रॉस नहीं हुआ, because यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसके लिए ऊपर एक हर्डल है। देखिए ये इस तरह से एक हर्डल है, जब तक ये 640 का लेवल नहीं निकालता है तब तक इसमें कोई जबरदस्त मूव नहीं आने वाली है। मे बी ये यहाँ से रिवर्स करके फिर नीचे की सपोर्ट पर 590 के आसपास आ सकता है, तो इसका ध्यान रखिएगा। 540 के ऊपर जो है यहाँ पर एक क्लियर कट बाइंग रहेगी। नेक्स्ट है हमारा बंधन बैंक। तो बंधन बैंक देखिए आपको मैंने यहाँ पर बताया हुआ है 417 के ऊपर, 417 के ऊपर यहाँ पर निकलता है। देखिए आज जो बंधन बैंक में, BANKNIFTY में देखिए यहाँ पर जो है एक डाउनफॉल देखने को मिला था, बट बंधन बैंक का अगर हम चार्ट देख रहे हैं तो देखिए कितना क्लियर कट यहाँ पर जो है कैंडल बनी हुई है। अब यहाँ पर जो है आप यहाँ पर 417 418 के ऊपर कल को बाइंग बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा HDFC bank. तो फाइनली देखिए HDFC bank अपनी उसी लेवल पर सपोर्ट के आसपास ही यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। कल इसने एक बाउंस बैक दिखाया था। अब मैंने आपको जो बताया हुआ है 1410 के ऊपर ही आप यहाँ पर बाइंग करिए। 1410 के ऊपर आप निकलता है तो आप यहाँ पर जो है 1425 और 1440 के टारगेट के लिए यहाँ पर ट्रेडिंग कर सकते हैं। लेवल ध्यान रखिएगा 1410 के ऊपर ही हमको HDFC को बाय करना है। नेक्स्ट है हमारा ICICI bank. तो ICICI bank देखिए अब कंटिन्यू, जैसा मैंने कल आपको बताया था, यहाँ पर बहुत जबरदस्त पैटर्न बन रहा है। देखिए यहाँ पर एक जो 7 दिसंबर की कैंडल बनी थी, फिर 9 दिसंबर की कैंडल और फाइनली आज जो है 10 दिसंबर की कैंडल। तो यहाँ पर देखिए एक इसके ऊपर की रेंज बन चुकी है। अगर आप ध्यान से यहाँ पर देखेंगे तो 515 इसकी एक रेंज बन चुकी है। अब जब तक ये 515 का लेवल क्रॉस नहीं करता है तब तक इसमें ना हमको बाइंग करनी है ना हमको यहाँ पर सेलिंग करनी है। 515 के ऊपर जैसे ही ये 5 मिनट की कैंडल क्लोज कर सकता है, आप यहाँ पर क्लियर कट बाइंग के लिए जाइए। 515 के ऊपर एक 5 मिनट की कैंडल क्लोज होने का आपको कम से कम वेट करना है। एटलीस्ट एक 5 मिनट की कैंडल चाहिए 515 के लेवल के ऊपर। 515 के ऊपर जब वो क्लोजिंग आती है तो यहाँ पर आप बाइंग करिए, क्लियर कट बाइंग करिए, क्योंकि ये पैटर्न बहुत अच्छा पैटर्न होता है, बहुत जबरदस्त पैटर्न होता है। क्योंकि यहाँ पर भी देखिए ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर एक रेंज बन रही है और ये रेंज ब्रेकआउट होने के बाद आप जो है देखेंगे काफ़ी अच्छा एक मूव देखने को मिलता है रेंज ब्रेकआउट के बाद। नेक्स्ट है हमारा इंडसइंड बैंक। तो इंडसइंड बैंक देखिए मैंने जैसा आपको बताया कंटिन्यू एक तेजी के बाद अभी यहाँ पर जो है ये होल्ड कर रहा है। तो इंडसइंड बैंक को यहाँ पर 900 के आसपास देखिए 900 के नीचे जो है यहाँ पर थोड़ा वीक हो सकता है। देखिए मैं यहाँ पर आप लोगों को एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखाऊंगा और बता रहा हूं कि अगर ये ट्रेंड लाइन के नीचे की क्लोजिंग, ये देखिए अगर ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोज करता है तब हम यहाँ पर बेरिश होने वाले हैं, अदरवाइज जब तक हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हैं तब तक हम यहाँ पर जो है बुलिश हैं। सो यहाँ पर देखिए आज भी एक डोजी कैंडल बनी है और इसने ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया है, तो मे बी यहाँ पर जो बाइंग बनती है वो 936 रुपये के ऊपर बाइंग बनती है, 936 रुपये के ऊपर निकलता है इंट्राडे में, तो आप यहाँ पर इसको बाइंग करके जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा कोटक बैंक। देखिए कोटक बैंक मैंने आपको यहाँ पर बताया था बाइंग के लिए 1890 के ऊपर, और इसने जो ये हाई लगाया वो लगाया 1915 का। तो 1890 के ऊपर मैंने आपको यहाँ पर जो टारगेट दिया था वो 1915 का दिया था, और फाइनली यहाँ पर देखिए 1915 का दिया था, तो देखिए 1919 का हाई लगा, तो टारगेट हमारा अचीव हो गया है। ठीक है, अब हम यहाँ पर हमारे लिए ये जो ऊपर जो हर्डल लगा हुआ है 1935 का, सॉरी 1945 का, तो ये 1945, सॉरी आप जो है इसको 1950 के ऊपर एक बार क्लोज होने दीजिए। 1950 के ऊपर जब ये क्लोज हो जाएगा तो हमको वहां पर एक क्लियर कट बाइंग देखने को मिलेगी। 1950 का लेवल इसके लिए अभी हर्डल का काम कर रहा है। 1950 के ऊपर कम से कम एक 5 मिनट की कैंडल अगर इंट्राडे में क्लोज होती है तो उसके बाद वहां पर आप जो है ट्रेडिंग कर सकते हैं, उसमें बाइंग का ट्रेड बना सकते हैं। मींस देखिए 1950 के ऊपर कुछ देर सस्टेन कर जाए, means 2 minute 4 minute 5 minute sustain कर गया तो ये जो है आपको 1980 और 2000 के लेवल बहुत जल्दी दिखाएगा। नेक्स्ट है हमारा पंजाब नेशनल बैंक। तो अब ये देखिए पंजाब नेशनल बैंक मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि जब ये ग्रीन कैंडल बनी थी तो मैंने आपको बताया था कि देखिए अभी यहाँ पर बाइंग मत करिए because यहाँ पर ये रीटेस्ट होने के लिए आ सकता है। तो फाइनली यहाँ पर देखिए आज इसने रीटेस्ट कर दिया है। अब हमको यहाँ पर वेट करना है, कोई डोजी कैंडल बने या कोई हैमर कैंडल बने, उसके बाद हम उसके ऊपर जो है बाइंग कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा आरबीएल बैंक। आरबीएल बैंक को रहने दीजिए, अभी ये ट्रेंड लाइन ही इसके लिए अभी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक ये ट्रेंड लाइन के ऊपर है तब तक ये बुलिश है। ये ट्रेंड लाइन के नीचे की क्लोजिंग मींस 230 के नीचे की क्लोजिंग इसको जो है 215 तक लेकर आ सकती है। नेक्स्ट है हमारा एसबीआई। तो एसबीआई भी देखिए मैंने आपको बताया था कंटिन्यू 4 दिन की तेजी के बाद कल यहाँ पर एक जो है प्रॉफिट बुकिंग हुई थी, और आज भी देखिए इसने जो है क्लोजिंग जो दी है वो 1 रुपये नीचे ही हम कल से नीचे 1 रुपये क्लोज हुए हैं। तो यहाँ पर अभी जो है 265 रुपये के ऊपर जब तक हम अभी यहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं तब तक हम बुलिश हैं, अदरवाइज इसमें अगर आपने बाइंग करनी है तो 272 रुपये के ऊपर आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब देखिए मैं आप लोगों को लेकर चलता हूं अपने टेलीग्राम चैनल में, और टेलीग्राम चैनल में मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूंगा। तो यहाँ पर अब देखिए मैंने स्टार्टिंग मैंने आपको बताया था, जब ये मैंने पहला पिक्चर डाला था मैंने बताया था कि यहाँ से थोड़ा सा बाउंस बैक हो सकता है और या फिर ये लेवल अगर ब्रेक होता है तो नीचे की तरफ आ सकता है। तो इसके बाद जो मैंने चार्ट पोस्ट किया था तो यहाँ से देखिए मैंने जो बताया था बाउंस बैक हो सकता है, तो यहाँ से कम से कम 100 पॉइंट के आसपास यहाँ पर बाउंस बैक हुआ और फाइनली उसके बाद इसने लेवल ब्रेक किया था। इसके बाद देखिए जब यहाँ पर कंटिन्यू मार्केट नीचे की तरफ आ रहा था उसके बाद मैंने एक आपको एक चार्ट पोस्ट किया था और बताया था कि ये ट्रेंड लाइन ही इंपॉर्टेंट है। अभी जब ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करेगी तो हम यहाँ तक जा सकते हैं, ये जो मैंने लेवल ड्रॉ करके बताया हुआ था। और फाइनली देखिए यहाँ पर जो ये लेवल था यहाँ फाइनली इसने टच किया और टच करने के बाद ये और ऊपर की तरफ गया। फाइनली हमको यहाँ पर जो है 100 पॉइंट्स बहुत ईजिली मिल गए थे। और इसके बाद जो मैंने आप लोगों को चार्ट पोस्ट करके बताया था, सॉरी अभी वही चार्ट जो चल रहा है देखिए, इसके बाद इसने कंटिन्यू यहाँ पर हाई लगाते हुए चले गया और यहाँ पर हम जो है 100 पॉइंट से ऊपर हमने यहाँ पर जो है प्रॉफिट बुक किया था। इसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने आपको ये चार्ट पोस्ट किया था और मैंने आपको बताया था कि अब यहाँ पर जो है डाटा जो है नेगेटिव दिख रहा है और इसके बाद जो है आप ऊपर की तरफ जो है अभी बाइंग के लिए मत जाइए, because यहाँ पर देखिए, अगर आप चार्ट को ध्यान से देखेंगे तो आप लोगों को क्लियर कट एक सिर्फ एक एरो दिख रही होगी, सिर्फ नीचे की तरफ एरो दिख रही है, ऊपर की तरफ आपको कोई एरो नहीं दिख रही है। इसका कहने का मतलब यह है कि डाटा एनालिसिस के हिसाब से ये जो बैंक निफ्टी था वो वीक लग रहा था और मुझे ऐसा था कि ये जो है असेंडिंग चैनल पैटर्न जो बना हुआ है ये ब्रेकआउट के बाद जो है नीचे की तरफ आ सकता है। और उसे कुछ ही 5 मिनटों के बाद ही ये देखिए क्या हुआ, 5 मिनटों के बाद ही जो है देखिए डाटा एनालिसिस बहुत कुछ बताता है अपने आप में। डाटा एनालिसिस समझ लीजिए एक पूरा प्रोग्राम है। डाटा एनालिसिस को अगर आप फॉलो करते हैं, अगर आप उसके बारे में आपको समझ है, अगर आपको देखना आता है, अगर आप उसको समझते हैं तो वो आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद है। देखिए ये जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये देखिए ये जो चार्ट मैंने पोस्ट किया, यहाँ पर आपको बताया कि डाटा एनालिसिस नेगेटिव है और यहाँ पर आप जो है सेलिंग के लिए जाइए रेदर देन बाइंग, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ आपको एक एरो दिखाई गई थी। इसके बाद देखिए किस तरह से नीचे की तरफ आया, यहाँ से काफ़ी तेज एक मूवमेंट हुई थी और नीचे की तरफ आया था। नेक्स्ट देखिए मैंने आपको यहाँ पर जो लास्ट बताया था ये चार्ट मैंने आपको दिया था। अब यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो आपको सिर्फ एक एरो दिख रही होगी। एक एरो का मतलब यह है कि डाटा एनालिसिस जो है काफी रिकवर हो चुका है और जो है यहाँ पर जो चार्ट भी लग रहा है, अगर ये लेवल ब्रेक करता है, यहाँ पर जो लेवल था वो 30,300 का लेवल था, 30,300 का लेवल के ऊपर कोई कैंडल 2 मिनट की 1 मिनट क्लोज करती है तो आप यहाँ पर क्लियर कट बाइंग के लिए जा सकते हैं, ओनली फॉर बाइंग, because यहाँ पर सिर्फ आपको अप साइड की एरो दी गई है, ना कि डाउन साइड की। इसके बाद देखिए कितना जबरदस्त मूव यहाँ पर देखने को मिला, ठीक है। इसके बाद मैंने फिर एक देखिए मैंने 6 ट्रेड लेने के बाद अपनी ट्रेडिंग बंद कर दी थी, बट ये जो पैटर्न जो होते हैं ये पैटर्न काफ़ी ज़बरदस्त पैटर्न होते हैं। डाटा एनालिसिस को देखते हुए और टेक्निकल एनालिसिस को देखते हुए मैंने यहाँ पर एक 7वां ट्रेड भी बनाया था, तो 30,200 का ट्रेड बनाया था, उसमें हमने जो है 100 पॉइंट से ऊपर वहाँ पर प्रॉफिट बुक किया था, काफ़ी अच्छा ट्रेड रहा था। उसके बाद भी जो है मार्केट काफ़ी ऊपर गई। ये देखिए किस तरह से मतलब मार्केट ने बाउंस बैक किया। जो मैंने आपको सबसे पहले चार्ट पोस्ट किया था वो ये था। ये देखिए मैं आपको वही कह रहा हूं कि मैं आप लोगों को चीज़ें मैं बता देता हूं, एक आपको हिंट देता हूं, जो मैं एनालिसिस करता हूं वो सारी चीज़ें आपके सामने मैं खोल के रख देता हूं। सो ये चीज़ें, ये जो चार्ट हैं, ये आपकी मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत आपकी मदद करते होंगे आपको किसी भी ट्रेड को लेने में, या फिर मान लो आप कोई गलत ट्रेड लेने जा रहे हैं तो वो आपको रोकने में चार्ट कम से कम मदद करते होंगे। अगर कोई ट्रेड लेने मदद नहीं करते हैं तो कम से कम आप गलत ट्रेड तो नहीं लेते होंगे। ये देखिए किस तरह से इसने जो है मतलब एक बाउंस बैक किया, बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर एक रॉकेट मूव हुई थी। तो मैं देखिए मैं उम्मीद करता हूं कि मैं जो भी आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आती होगी। अगर वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल की वीडियो में। जय हिंद।